आज हम आपके लिए लेके आलू मसाला की रेसिपी। ठेले वाले जिस तरह पानी पूरी के साथ देते हैं, वहीं वाले आलू मसाला की रेसिपी आज हम घर पे बना के तैयार करेंगे। वो भी बहुत ही तीखा और चटपटा, लेकिन बहुत टेस्टी बनेंगे। टेस्ट इसका एकदम बाज़ार जैसा आएगा, ठेले वाले जैसा। और घर के मसालों से हम बना के तैयार करेंगे तो बिना देरी करते चलिए इस आलू मसाला की रेसिपी को हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हमें कुछ मसाले तैयार करने हैं। तो यहाँ पे हमने एक पैन लिया है जिसमें हम डालेंगे साबुत जीरा एक चम्मच, दस से पंद्रह डालेंगे हम काली मिर्च और यहाँ पे एक चम्मच भर के हमने साबुत धनिया डाल दिया और आधा चम्मच हम यहाँ पे सौंफ डालेंगे। अब यहाँ पे हम तीखा के लिए लाल मिर्च डालेंगे चार से पाँच। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो लाल मिर्च की मात्रा को बढ़ा सकते हैं। और यहाँ पे हमने कुछ खड़े मसाले डाले हैं। अगर आपको खड़े मसाले पसंद नहीं है तो इसके बिना भी बना सकते हैं। अब चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ पे हमें सारे मसालों को रोस्ट कर लेना है। गैस का फ्लेम हम एकदम धीमा रखे हैं। तो इनको धीरे धीरे करके रोस्ट करना और चलाते रहना, नहीं तो फिर ये एक तरफ से जल जाएँगे। और इसमें से जब तक सुनहरी सी खुशबू ना आने लगे तब तक आप फ्राई करें धीरे धीरे। जितने अच्छे से फ्राई कीजिएगा धीमी आंच में मसाला आपका उतने ही अच्छे से पाउडर बनेगा। तो हम धीरे धीरे करके इसको फ्राई करते रहेंगे और जैसे ही फ्राई हो जाएंगे और खुशबू आने लगे तो गैस बंद कर देंगे। और थोड़ा सा ठंडा कर लेने के बाद हम मिक्सी जार में सारे मसालों को डाल देंगे और इसका ढक्कन हम बंद कर देंगे और फाइन सा पाउडर बना के तैयार करेंगे। तो यहाँ पे जो मसालों का पाउडर है हमारा बन के तैयार है, तो इसे साइड करके रख देंगे। अब यहाँ पे हम लिए एक बाउल जिसमें हम चार उबले हुए आलू डाल देंगे। आलू को हमने पहले से ही उबाल रखा था और इसका छिलका उतार के थोड़ा ठंडा कर लिया था, तो इसे हम हाथों की सहायता से मैश कर लेंगे। आप चाहे तो आलू मैशर से भी मैश कर सकते हैं। तो इन्हें हमने अच्छे से मैश कर लिया। अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम डालेंगे कटा हुआ प्याज, जिनको हमने छोटे-छोटे बारीक सा काट लिया है। अब इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे तीखा के लिए हरी मिर्च तीन से चार और स्वाद के अनुसार हम यहाँ पे नमक डाल दिए हैं। अब यहाँ पे हम डालेंगे आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जिससे इसका कलर अच्छा आएगा। अब यहाँ पे हम आधा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च डाल देंगे, इससे आलू का मसाला का जो टेस्ट है बहुत अच्छा आता है। अब हमने जो मसाला पाउडर तैयार किया था भर के एक से डेढ़ चम्मच डाल देंगे, इससे बहुत ही चटपटा और तीखा बनेगा। अब इसे अच्छे से हमें हाथों से मैश कर लेना है। अगर आप चाहे तो इसमें हरा धनिया भी डाल सकते हैं, लेकिन मेरे पास था नहीं तो मैंने नहीं डाला। फिर भी ये बहुत टेस्टी बनेंगे बिना हरा धनिया का भी। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा इमली वाला खट्टा पानी डालेंगे। अगर आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा चाट मसाला, आमचूर पाउडर या तो फिर नींबू का रस कुछ भी डाल सकते हैं, उससे भी बहुत चटपटा बनेगा। इनको अच्छे से मिक्स कर लिए तो आलू मसाला हमारा जो है बन के तैयार है। तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर बनाइए और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं और एक न्यू वीडियो के साथ।